नमस्कार, सिटी पोस्ट के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। मैं हूं shrikant pratyush. झारखंड विधानसभा चुनाव में महागठबंधन को मिली जीत से आरजेडी सुप्रीमो lalu yadav बहुत खुश हैं। उन्होंने Tweet कर Hemant Soren को शुभकामनाएं दी हैं और बीजेपी पर जमकर निशाना साधा है। Lalu Yadav ने अपने ट्वीट में लिखा है, मनोकामना पूर्ण हुई। झारखंड की महान जनता ने सुनिश्चित कर दिया कि अहंकार और पाखंड की राजनीति का हर जगह अवसान तय है। उन्होंने आगे लिखा, लगातार साझे संघर्ष के लिए कांग्रेस के साथियों का भी बहुत धन्यवाद। जोहार झारखंड। जाहिर है Lalu Yadav की खुशी का कारण क्या है। Lalu Yadav चारा घोटाले में सजा याफ्ता हैं, रांची के बिरसा मुंडा जेल के कैदी हैं और रांची रिम्स अस्पताल में रह रहे हैं। तो अब उनको सहूलियत मिलेगी। बीमार होने की वजह से वो रांची रिम्स में महीनों से भर्ती हैं। अस्पताल में उनसे मिलने पर बहुत पाबंदी है। सप्ताह में केवल 3 लोग ही मिल सकते हैं। 3 लोगों में उनके परिवार के लोग भी शामिल हैं। अब झारखंड में Hemant Soren की सरकार बन जाने के बाद उनके ऊपर से ये पाबंदियां हट जाएंगी, क्योंकि लालू के समर्थक पहले भी ये सवाल उठाते रहे हैं कि आखिर लालू जैसे बड़े नेता से केवल सप्ताह में 3 लोगों की मिलने की ही इजाजत क्यों है। अगर 3 लोग परिवार वाले हैं तो फिर चौथा कोई पार्टी का नेता या कार्यकर्ता क्यों नहीं मिल सकता। Lalu Yadav ने झारखंड में महागठबंधन को एकजुट रखने में बहुत अहम भूमिका निभाई थी। झारखंड विधानसभा चुनाव में बीजेपी को करारी शिकस्त मिली है और इसका श्रेय भी Lalu Yadav को काफी हद तक दिया जा रहा है। हालांकि Lalu Yadav की पार्टी केवल एक सीट जीतने में ही कामयाब रही है। और ध्यान देने वाली बात यह है कि बीजेपी 25 सीटों पर जीत हासिल कर सकी है, जबकि महागठबंधन को 47 सीटें जीतने में कामयाबी मिली है। जेएमएम 30 सीटों पर, कांग्रेस 16 पर और आरजेडी को केवल एक सीट मिली है। झारखंड विधानसभा में कुल 81 सीटें हैं और बहुमत के लिए सिर्फ 41 सीटों की दरकार होती है, जो आसानी से महागठबंधन को मिल चुका है। 2014 के विधानसभा चुनाव में बीजेपी को 37 सीटें मिली थीं और इस बार उसे केवल 25 सीटें मिली हैं। जाहिर है कि बीजेपी को करारा झटका लगा है, यानी बीजेपी को झारखंड की जनता ने पूरी तरह से नकार दिया है। आपको ये कार्यक्रम अच्छा लगे तो दोस्तों के साथ इस वीडियो को खूब शेयर करिए। अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। आपका सहयोग समर्थन हमारे लिए बहुत मायने रखता है।